तो दोस्तों welcome है आप लोग का मेरी एक और बिल्कुल न्यू वीडियो में। तो दोस्तों आज की जो वीडियो है ये ना गियर ऑफ द गॉड के ऊपर होने वाली है, क्योंकि बहुत से लोग क्वेश्चन कर रहे थे कि यार ये जो युनची ये ना आगे जाके एक नंबर वाला कमीना क्यों बन जाता है। अगर आप लोग को नहीं पता ना, जो युनची है ना वो ना आगे जाके ना बेडएफ बन जाएगा, यानी कोई फिफ्टीन हंड्रेड चैप्टर प्लस जाके ना जो युनची होगा वो बिल्कुल बेडएफ हो जाएगा। युनची बेडएफ तो बन जाता है, लेकिन वो फैसला ये भी कर लेते कि वो ना पूरे के पूरे गॉड रिलम को ही पकड़ के डिस्ट्रॉय कर देगा। तो दोस्तों अगर आप लोग को इसकी स्टोरी नहीं पता ना, मैं ना आप लोगों को ना शॉर्ट फॉर्म में थोड़ी सी स्टोरी बता देता हूँ, क्योंकि बहुत से लोग मुझे यही कह रहे थे कि यार इसका यहाँ फिर novel explain कर दो। तो दोस्तों अगर मैं novel एक्सप्लेन करने लगूंगा वो तो बहुत ही ज़्यादा बड़ा हो जाएगा। हाँ ये मैं कर सकता हूँ कि आप लोगों को जो मेन मेन पॉइंट है उनके बारे में बता दूंगा, और ये भी बता दूं कि जो युनची आखिरकार वो बेडएफ क्यों बनता है। तो दोस्तों जैसा कि आप लोगों को पता है जो युनची ये तो एक नंबर का कमीना और ठरकी बंदा होता है, और जो लोग जिसका मांगा रीड कर चुके हैं या फिर वो मेरे चैनल पर मांगा देख भी रहे तो उनको तो बहुत ही ज़्यादा अच्छे से पता होगा कि मांगा में क्या क्या कांड करते फिर रहा है। तो दोस्तों आगे जाके जो युनची वो बिल्कुल भी ऐसा नहीं रहता। तो दोस्तों पहले मैं आप लोग को ये बता देता हूँ आखिरकार ना जो युनची वो ना बेडएफ बनता क्यों है। तो दोस्तों यहाँ पर ना मैं आप लोग को एक चीज़ कहूँगा, आप लोग ने एक चीज़ इमेजिन करो कि आप एक बंदे की बहुत ही ज़्यादा मदद करते हो और उसकी हर चीज़ में मदद करते हो, यहाँ तक कि उसकी जान भी बचा लेते हो पकड़ के, मगर उसके बदले वो बंदा आपके साथ क्या करता है, वो बंदा आपकी जो फैमिली है उसको पूरा मार देता है, आपकी बेटी को मार देता है, यहाँ तक कि आपकी लवर सबको मार देता है पकड़ के, आपका जो मास्टर होता है उसको ही मार देता है। तो दोस्तों जो युनची होता है उसके साथ भी कुछ ऐसा ही होता है। तो दोस्तों जो युनची होता है उसकी सिर्फ एक ही वीकनेस होती है, और जो युनची होता है वो खुद भी कभी भी उस वीकनेस को दूर नहीं करता अपने से। तो दोस्तों जो युनची की सबसे ज़्यादा बड़ी वीकनेस है, युनची ना कभी ईवल नहीं बनना चाहता था। और इसके अलावा जो युनची की दूसरी सबसे बड़ी वीकनेस है वो उसकी खुद की फैमिली थी, यानी खुद की वाइफ और खुद की जितनी भी फैमिली है सब, क्योंकि इनकी खातिर ना जो युनची है ना वो ना कहीं पर भी चाहे जो मर्जी कर रहा हो, इनकी खातिर वो हर चीज़ करने को तैयार हो जाता है। यहाँ तक कि उसको ना अपने पास जो कुछ भी है वो भी देना पड़े वो भी दे देगा, और अपनी जो जान है उसको भी ख़त्म करना पड़े उसको भी कर देगा। और ये दो चीज़ें ना युनची की सबसे ज़्यादा बड़ी वीकनेस होती है। फिर आगे जाके जो युनची होता है उसको पता चलता है उसकी एक बेटी भी है चोई योचन के साथ। इसके बाद तो जो युनची होता है वो तो और ही ज़्यादा वीक पड़ जाता है एक तरीके से, क्योंकि वो हमेशा इसी डर में रहता है कहीं उसकी बेटी को कुछ हो ना जाए। तो दोस्तों यहीं से ना अब हमारी जो सही महीने की जो स्टोरी है वो ना शुरुआत होती है। दोस्तों जो युनची होता है वो ना अपनी बेटी से बहुत ही ज़्यादा प्यार करता है और हमेशा उसकी फिक्र करता रहता है, क्योंकि अंदर से युनची को इस बात का बहुत ही ज़्यादा गिल्टी होता है कि जब उसकी बेटी पैदा हुई थी तब वो अपनी वाइफ के साथ नहीं था, यहाँ तक कि जब तक उसकी बेटी दस साल की नहीं हुई तब भी वो अपनी वाइफ के साथ नहीं था, और यहाँ तक कि उसकी जो बेटी है ना उसको पूरे दस साल ना एक फादर का प्यार नहीं मिला। और यही चीज़ ना युनची को और भी ज़्यादा गिल्टी फील करवाती रहती है हल्का करके। इस तरह से जब उसकी बेटी उसको मिलती है तब युनची हमेशा उसके साथ टाइम स्पेंड करने की कोशिश करता है, मगर फिर भी ना जो युनची होता है वो ना गॉड रिलम के जो लोग होते हैं इनकी खातिर अपनी बेटी को भी ज़्यादा से देर के लिए छोड़ के चला जाता है और उसको वादा करके जाता है कि वो ना जल्दी वापस आएगा, क्योंकि गॉड रिलम के अंदर ना जो हीरोटिक गॉड होता है उसकी वाइफ आ जाती है और उसकी वाइफ एक रियल गॉड होती है, बल्कि एक रियल गॉड से भी कई गुना ज़्यादा पावरफुल होती है। तो जाहिर सी बात है अब जो हीरोटिक गॉड की वाइफ है वो जैसे ही गॉड रिलम आती है वो सबको मारना चाहती थी, क्योंकि जो हीरोटिक गॉड की वाइफ होती है वो ना एक रियल डेवल होती है। और ये जो गॉड रिलम के इनके जो एंसेस्टर्स थे ना, तो इन सब ने मिल के ना जो हीरोटिक गॉड की जो वाइफ थी उसको ना गॉड रिलम से बाहर फेंक दिया था। वो एक और डिमेंशन है जहाँ पे ना बहुत ही ज़्यादा खतरनाक एनर्जी है और वो किसी भी बंदे को मार देती है पकड़ के, लेकिन हीरोटिक गॉड की वाइफ बहुत ही ज़्यादा पावरफुल थी, इस वजह से वो उस डिमेंशन में जिंदा रह जाती है।
यहाँ तक कि उसके साथ कुछ एल्डर्स होते हैं उसके उनको ही फेंक दिया जाता है। टोटल हीरोटिक गॉड की वाइफ के साथ ना तीन सौ बंदे और भी होते हैं जिनको ना उसी डिमेंशन के अंदर फेंका जाता है और ये ना गॉड एम्परर करता है, धोखे से ना हीरोटिक गॉड की वाइफ को ना उसके अंदर फेंक देता है, जिसके बाद ना जो हीरोटिक गॉड होता है वो ना उसके पास फाइट भी करता है और उसको हरा भी देता है फाइट के अंदर। मगर कुछ सालों बाद ना जो उसकी जो वाइफ होती है आखिरकार ना उस डिमेंशन के अंदर ना एक स्पेस क्रैक करके वहाँ से निकल आती है। किसी तरीके से वो फिर अकेली निकल पाती है, चाहे जितनी मर्जी पावरफुल हो जाए, मगर एक डिमेंशन को क्रैक करना बहुत ही ज़्यादा बड़ी बात होती है और वो वो करके निकल भी आती है बाहर। लेकिन जब वो बाहर निकलती है तब उसका एक ही काम होता है कि सबको मार देना पकड़ के, क्योंकि इन सबने इसको कई साल पहले धोखे से उधर फेंक दिया था। ये हीरोटिक गॉड के साथ अपनी जो लाइफ है ना उसको स्पेंड भी नहीं कर पाई थी। इस वजह से ना ये ना जितने भी जो गॉड्स की जो जनरेशन होती है उनसे बहुत ही ज़्यादा नफरत करती है। अब जाहिर सी बात है, अब गॉड की जो जनरेशन है उनके पास गॉड बनने की तो ताकत है ही नहीं, तो अब जाहिर सी बात है हीरोटिक गॉड की वाइफ सबसे ज़्यादा पावरफुल है, क्योंकि वो पहले ही एक रियल गॉड थी और वो आज से कई साल पहले ही रियल गॉड बन चुकी थी। मगर अब के टाइम में ना कोई भी एक रियल गॉड नहीं बन सकता, क्योंकि जो गॉड रियलम की जो एनर्जी है वो पहले से बहुत ही ज़्यादा कम हो गई है और जब उसकी वाइफ आती है तो वो सबको मारने का फैसला तो ले ही लेती है। अब जाहिर सी बात है अब सिर्फ जो युनची है उसके पास हीरोटिक गॉड की ब्लड लाइन है, इस वजह से जो हीरोटिक गॉड की जो वाइफ होती है वो ना युनची के अलावा ना सबको मारना चाहती थी और जो युनची की जो फैमिली है और उसकी जो वाइफ है उनको भी छोड़ देती, मगर बाकी सबको मारना चाहती थी। और जब हीरोटिक गॉड की वाइफ ने पहली बार ना डिमेंशन को क्रैक करके बाहर निकलती है ना तब वो ना सबको मारने की तैयारी भी पकड़ लेती है, मगर अचानक से ना उसके सामने युनची आ जाता है। पहले तो वो युनची पे भी अटैक करने वाली होती है, मगर जैसे ही उसको फील होता है इसके बाद हीरोटिक गॉड की ब्लड लाइन है वो ना ऊंची आवाज में लफ्ज बोलती है, जिसकी वजह से ना वहाँ पे जितने भी जो लोग होते हैं और जितने भी जो गॉड एम्परर होते हैं वो सब ये बात सुन लेते हैं। टोटल ना गॉड रिलम के अंदर छह पावरफुल लोग हैं, इनमें से जो सबसे ज़्यादा पावरफुल है वो ना ड्रैगन एम्परर है और इसके बाद आ जाते हैं साउथ रीजन और फिर आते बाकी के जो चार लोग हैं वो। और ये जो चार है इनमें से भी अब तीन ही बचे थे, क्योंकि एक को तो जो युनची की जो मास्टर है वो पकड़ के कैद कर डालती है जब उसको पता लगता है इसने युनची को मारने की कोशिश की है। और ये जो तीन होते हैं इनमें से एक कमीना बंदा होता है और जो दूसरा होता है वो तो युनची का बहुत ही ज़्यादा अच्छे वाला दोस्त होता है। और इनमें से जो आखिरी वाला है वो और कोई नहीं बल्कि युनची की खुद की वाइफ ज़ियाकिन्यू होती है। और ये जो चार होते हैं ये ना ईस्टर्न रीजन में सबसे ज़्यादा पावरफुल होते हैं और एक होता है साउथर्न रीजन का किंग और ये पूरे के पूरे साउथ रीजन को कंट्रोल करते हैं पकड़ के और ये भी बहुत ही ज़्यादा पावरफुल होता है। यानी जो ड्रैगन एम्परर है ना उसके बाद इसका नंबर आता है और फिर एंड में आता है ड्रैगन एम्परर जो इन सब में से ज़्यादा पावरफुल है। अगर ये सब इकट्ठे भी हो जाए तब भी उसका एक बाल भी नहीं छू सकते, वो इतना ज़्यादा पावरफुल है। लेकिन जब वहाँ पे ना हीरोटिक गॉड की वाइफ आ जाती है तब इन छः की छः की जो पावर होती है वो बिल्कुल सप्रेस हो जाती है, क्योंकि हीरोटिक गॉड की वाइफ का और इतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है कि ये सब लोग ही अपने घुटने पे आ जाते हैं। और फिर जो युनची होता है वो उसके सामने आए खड़ा होता है और जो हीरोटिक गॉड की वाइफ होती है वो ना युनची को कुछ भी नहीं करती और उसको मारती भी नहीं है, बल्कि युनची की सारी बातें सुन भी रही होती है, लेकिन ना उसकी बात को मानने को तैयार नहीं हो रही होती, क्योंकि जो हीरोटिक गॉड की वाइफ होती है वो इन सबको मारना ही चाहती थी हर सूरत में। और फिर जो हीरोटिक गॉड की वाइफ होती है उस वक्त तो युनची को वहाँ से लेकर चली जाती है, यानी उनको कुछ भी नहीं कहती। लेकिन जो युनची होता है वो ना हल्का करके उसको मनाता रहता है, क्योंकि जो युनची का जो दोस्त होता है वो भी बार बार युनची को कह रहा होता है कि इसको मना लो वरना ये हम सबको मार देगी पकड़ के। और जो ड्रैगन एम्परर होता है वो भी युनची को कह रहा होता है कि वो ना इसको कहे कि वो ना हमारी जान बख्श दे, क्योंकि इस टाइम ड्रैगन एम्परर की भी हालत खराब हुई पड़ी होती है। असल में जो ड्रैगन एम्परर होता है वो ना अंदर से ना युनची को जरा ही पसंद नहीं करता, पहले वो करता था, लेकिन जब से ना उसको पता चला है ना जो युनची उसने ना जो ड्रैगन क्वीन है ना उसके साथ पकड़े कांड कर दिया है, तब से ना वो उसको ज़रा भी पसंद नहीं करता। और जो ड्रैगन क्वीन है वो ना असल में ड्रैगन एम्परर की वाइफ नहीं है, बल्कि ये तो सिर्फ उसका टाइटल ही है और वो इसको ज़रा ही पसंद नहीं करती, वो युनची को पसंद करती थी। इस वजह से तो वो युनची के साथ पकड़े कांड करती है। और इसके अलावा ना ये जो सब लोग होते हैं ये ना युनची की मिन्नतें करते ही रहते हैं। और फिर जो युनची होता है वो भी इरोटिक गॉड की वाइफ को ना मनाने की पूरी कोशिश करता है। पहले तो वो मना करती ही रहती है, मगर एंड में ना वो युनची से एक सवाल करती है, कहते हैं तुम्हें क्या लगता है कि ये लोग इस काबिल है कि इनको जिंदा छोड़ दिया जाए? ये सुन के जो युनची होता है वो हाँ कर देता है। ये सुन के ना जो इरोटिक गॉड की वाइफ होती है वो कहती है, कहती है एक दिन ना तुम्हें इस बात पे ज़रूर पछतावा होगा। कहती है कि मैं इन सबको मार के तुम्हें यहाँ पे सबसे ज़्यादा पावरफुल कर सकती हूँ और इन सबको तुम्हारी मर्जी के नीचे दबा सकती हूँ और इन जितने पावरफुल लोग हैं इन सबको मार दूंगी। लेकिन जो युनची होता है वो ना मना कर देता है इस बात से। और फिर आखिरकार वो दिन आ भी जाता है जब ना जो इरोटिक गॉड की वाइफ होती है वो मान जाती है और इन सब की जो जान होती है उसको बख्श देती है। लेकिन वो ना खुद ना इस दुनिया को छोड़ के जा रही होती है, यानी ये जो पूरा का पूरा यूनिवर्स है इसको छोड़ के जा रही होती है और वो दूसरे डिमेंशन में वापस जा रही होती है। क्योंकि अगर इरोटिक गॉड की वाइफ ना ज़्यादा देर तक यहाँ पे रहना तो ये पूरा का पूरा जो यूनिवर्स है उसकी पावर को बर्दाश्त नहीं कर पाएगा, क्योंकि वो बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है। क्योंकि वो ना एशियन टाइम में एक रियल गॉड हुआ करती थी और अब के हिसाब से ना जो यूनिवर्स है वो ना उसकी पावर को बर्दाश्त नहीं कर पा रहा और कई सारे प्लानट तो उसके होने की वजह से पहले ही डिस्ट्रॉय हो चुके हैं। यहाँ तक कि जो कई सारे बीस्ट है वो भी बिल्कुल पागलों की तरह बर्ताव कर रहे हैं। इस वजह से जो इरोटिक गॉड की वाइफ होती है वो युनची कहती है, कहती है कि मुझे इस जगह को हर सूरत में छोड़ के जाना होगा वरना ये पूरा का पूरा यूनिवर्स डिस्ट्रॉय हो जाएगा। और फिर जब इरोटिक गॉड की जो वाइफ होती है वो ना इस यूनिवर्स को छोड़ के जा रही होती है ना, वो ना दोबारा फिर उस डिमेंशन को ना खोल देती है और उस डिमेंशन के अंदर भी चली जाती है। लेकिन अचानक फिर उस डिमेंशन के अंदर फिर ना जो कुछ बीस्ट होते हैं यानी कुछ डेवल्स होते हैं वो बाहर निकलने की कोशिश कर रहे होते हैं और ये और कोई नहीं बल्कि वही एल्डर्स होते हैं जो ना इरोटिक गॉड की वाइफ के साथ ही उधर फेंक दिए गए थे। इरोटिक गॉड की वाइफ इनको समझाने की कोशिश करती है, कहते हैं कि अभी के हिसाब से इस यूनिवर्स में इतनी पावर नहीं है कि ये हमारी पावर को बर्दाश्त कर सके, इस वजह से ना हम लोग यहाँ पर नहीं रुक सकते, हमें वापस उसी डिमेंशन में ही जाना होगा। लेकिन वो लोग नहीं मानते। फिर इरोटिक गॉड की वाइफ तो उनको ज़बरदस्ती पीछे करने लग जाती है, मगर वो लोग बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होते हैं। जाहिर सी बात है वो भी एक गॉड लेवल पे है, अगर वो इस डिमेंशन में आ गए ना वो हर एक चीज़ को पकड़ के मार सकते हैं, उनको रोकने वाला कोई भी नहीं होगा। और इस वक्त ना जो ना इरोटिक गॉड की वाइफ के बाद जो सबसे ज़्यादा पावरफुल है वो ना जैस्मीन है और उस वक्त ना वहाँ पे जैस्मीन भी आ जाती है। खैर जैस्मीन की पावर इस लेवल तक तो नहीं है कि वो ना पूरे के पूरे यूनिवर्स को ही डिस्ट्रॉय कर पाए, लेकिन फिर भी बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है कि पूरे के पूरे गॉड रियल्म उसको कोई भी नहीं रोक सकता। यहाँ तक कि जो ड्रैगन एम्परर है वो भी अकेला जैस्मीन के साथ फाइट करने की हिम्मत नहीं कर सकता। अगर ये सारे साथ मिल जाए ना जो पावरफुल किंग है वो जैस्मीन को रोक सकते हैं फिर, वरना नहीं रोक सकते। और जैस्मीन बाद में जाके इतनी पावरफुल होती है जब उसके पास सेकंड रैंक का पावरफुल ट्रेजर आता है, उससे पहले नहीं होती इतनी ज़्यादा। यहाँ तक कि जब वो युनची से मिलती है तब भी इतनी ज़्यादा पावरफुल नहीं होती। फिर क्या जब जैस्मीन उन सबको रोक रही होती है तो इरोटिक गॉड की वाइफ ना उस डिमेंशन के अंदर चली जाती है और वो जो डिमेंशन होता है वो ना बंद होने लग जाता है। मगर अचानक से जो युनची का जो सबसे अच्छा दोस्त होता है वो ना उस वक्त ना जैस्मीन की ना पीठ पे एक अटैक करता है और उस अटैक की वजह से जो जैस्मीन होती है वो ना उसी कर्मसन दरवाजे की वजह से ना सीधा ना उसी डिमेंशन के अंदर चल जाती है। असल में जो यूनिवर्स है ना उसके एक जगह पे ना वो ना क्रैक है, क्रैक टाइप चीज़ है और इसको ना जो फर्स्ट रैंक का जो ट्रेजर है वो बहुत ही ज़्यादा आसानी से बना सकता है।
और ये क्रैक तभी करा जा सकता है जब ना बहुत ही ज़्यादा पावरफुल बंदा हो, यहाँ तक कि गॉड लेवल से भी ज़्यादा ज़्यादा पावरफुल बंदा हो और उसके पास कोई बहुत ही ज़्यादा पावरफुल ट्रेजर हो, जैसे कि जो नंबर वन प्रोफाउंड ट्रेजर है वो हो, तब जाके वो इस क्रैक को खोल सकता है, तब जाके जो दूसरी डिमेंशन का जो दरवाज़ा है वो खुल जाता है। लेकिन अब तो वो तलवार किसी के पास भी नहीं है और इसी वजह से जब जैस्मीन उस क्रैक के अंदर चल जाती है तो वो जो क्रैक होता है वो ना पूरे तरीके से बंद हो जाता है और जो जैस्मीन होती है वो भी उसी में ही चल जाती है। और जो जैस्मीन होती है इसकी जो बचने के चांसेस होते हैं वो बिल्कुल जीरो होते हैं, क्योंकि जो जैस्मीन होती है वो कोई भी गॉड लेवल पर नहीं होती हीरोटिक गॉड की वाइफ की तरह। इस वजह से वो बहुत ही ज़्यादा आसानी से मर जाएगी, क्योंकि वहाँ की ना जो एनर्जी इतनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है कि वो फिर अपना बॉडी को डिस्ट्रॉय कर देती है। और फिर उसी अपना ये देख के ना जो युनची होता है वो एकदम पागल हो जाता है, क्योंकि जो युनची का जो दोस्त होता है वो ना युनची से वादा करता है, अगर ना युनची ना इरोटिक गॉड की वाइफ को ना यहाँ से जाने के लिए मना लेते ना तो जो युनची का जो दोस्त है वो ना जितने भी जो रीजन है और जितने भी जो गॉड एम्प्रेस है उन सबसे वादा लेगा कि वो ना कभी भी जैस्मिन को कुछ ही नहीं करेंगे, क्योंकि जैस्मिन के पास भी डार्क एनर्जी होती है। और फिर जो सब लोग होंगे वो ना जैस्मिन को ना सपोर्ट करेंगे और वो ना युनची के साथ भी उसको रहने देंगे। लेकिन इसका जो कमीना दोस्त होता है वो ना अपना वादा तोड़ देता है और जैस्मिन को फेंक देता है, जिसके बाद जो युनची होता है वो अपनी डार्क एनर्जी शो करने लग जाता है। अब ये देख के वहाँ पे सबको मौका मिल जाता है कि जो युनची इसको पकड़े फंडो, क्योंकि जो युनची है ना इसके पास ना हीरोटिक गॉड की पावर है और इन सबको बहुत ही ज़्यादा अच्छे तरीके से पता है आगे जाके जो यूनिवर्सिटी का जो बाप होगा वो सिर्फ युनची बनेगा, क्योंकि जो ड्रैगन एम्परर है वो भी युनची के सामने आगे रहे कुछ भी नहीं होगा। अगर युनची ने ना हीरोटिक गॉड की जो पावर है ना उसका सिर्फ वन परसेंट भी एक्टिवेट कर लिया, इस वजह से ना वो सब लोग ना सीधा युनची पर अटैक कर देते हैं उसको मारने के लिए। यहाँ तक कि जो युनची का दोस्त होता है वो पहले तो नहीं करता, मगर एंड में जाके वो भी अटैक करना शुरू कर देता है। और फिर जो युनची का जो दोस्त होता है वो ना सबको बता देता है युनची का जो प्लानट है वो कहाँ पर है, क्योंकि इनकी तरफ ना एक ना एक तरीके की ना भविष्यवाणी कह लो या फिर ना एक तरीके की ना प्रिडिक्शन हुई थी कि अगर जो युनची है ना वो अच्छा बन गया तब वो गॉड रिलम को ना बहुत ही ज़्यादा ऊपर तक लेकर जाएगा, लेकिन अगर ये बुरा बन गया और एक डेवल एम्परर बन गया तब ये गॉड रिलम इतना कत्लेआम मचाएगा कि कोई भी जगह ना युनची के हाथों से नहीं बचेगी और हर जगह पे ना सिर्फ खून ही खून होगा। और इसी वजह से ना जो युनची का जो दोस्त होता है वो ना हर सूरत में युनची को मारना चाहता था, क्योंकि अब उसको पता लग चुका है जो युनची है वो ना कमीना बन चुका है और अब वो हर सूरत में बदला लेकर ही रहेगा। और फिर उसी अपना जो युनची का जो दोस्त होता है वो ना सबको ना युनची के प्लानट की लोकेशन बता देता है, क्योंकि जब युनची की डार्क एनर्जी शो होती है ना उस वक्त तो जो युनची होते हैं इनके हाथों से बच के निकलने में कामयाब हो जाता है, मगर बाद में जाके ना ये जो लोग होते हैं ये ना युनची का जो प्लानट होता है उसको डिस्ट्रॉय करके ना युनची को ब्लैकमेल करना चाहते थे, ताकि जो युनची है ना वो जहाँ पे छुपा हुआ वहाँ से निकल के बाहर आ जाए और इनका जो प्लान होता है वो कामयाब हो भी जाता है और जो युनची होता है वो ना वहाँ से बाहर भी आ जाता है। और फिर उसी वक्त ना ये जो सब लोग होते हैं ये ना सब मिल के ना युनची पर अटैक कर देते हैं। गॉड रिलम के छह सबसे पावरफुल लोग मिल के ना सीधा एक छोटे से लड़के के ऊपर अटैक कर रहे होते हैं और इनकी जो एज होती है वो कई हज़ारों सालों से भी ज़्यादा होती है और इनकी कल्टीवेशन भी कई ज़्यादा होती है, मगर फिर भी ना ये हर सूरत में युनची को मारना चाहते थे, क्योंकि इनको पता था एक दिन युनची हीरोटिक गॉड बन जाएगा और जब वो बन गया ना फिर तो इन सब की हालत टाइट कर देगा।
और ऐसे करते करते ना जो व्याकिन्यू होती है वो ना यूनची का जो प्लांट होता है उसको उड़ा देती है पकड़ के, और ये ना यूनची की वाइफ भी होती है। अगर आप लोग ना इसी टॉपिक के ऊपर भी वीडियो देखना चाहते हो तो मेरे चैनल पे पहले से इस टॉपिक के ऊपर एक वीडियो है। तो दोस्तों इस चीज़ के बाद ना जो यूनची होता है उसका दिल पूरे तरीके से टूट जाता है, क्योंकि उसकी बाकी बीवी और बच्चों को मारने वाला और कोई नहीं बल्कि उसकी खुद की बीवी होती है, जिससे यूनची बहुत ही ज़्यादा प्यार करता है। इसके बाद ना जो यूनची होता है वो ना बहुत ही ज़्यादा खून के आंसू भी रोता है, लेकिन अचानक फिर ना वो जो सारे किंग होते हैं वो ना फिर फिर यूनची को मारने के लिए आगे बढ़ जाते हैं। लेकिन उसी वक्त ना वहाँ पर जो यूनची की जो मास्टर होती है वो आ जाती है, और जो यूनची की जो मास्टर होती है उसने यूनची को कहा था कि वो ना कभी भी यूनची की शक्ल नहीं देखना चाहती और वो उससे बहुत ही ज़्यादा नफरत करती है, क्योंकि जो यूनची और इसके बीच में ना कांड हो जाता है। और इसके अलावा इसकी कई फाइट जो यादें होती है उनके साथ भी छेड़खानी की जाती है। असल में ये यूनची नहीं करता बल्कि और लोग करते हैं, यानी एक और जो लड़की होती है वो करती है। और इसके बाद ना जो यूनची होता है वो ना इसके साथ ना वह पीछे होने लग जाता है और ये हमेशा उसको कहती है कि मैं उससे बहुत ही ज़्यादा नफरत करती हूँ। मगर आज जब यूनची एंड टाइम पे मरने वाला होता है ये यूनची के सामने आ जाती है और यूनची की जगह फाइट करने लग जाते हैं। जिस वजह से जो यूनची होता है इसको बहुत ही ज़्यादा रोकने की कोशिश करता है और इसको कहता है कि तू इनको ये बता के तेरा मेरे साथ कोई भी ताल्लुक नहीं है, मगर फिर भी ना ये यूनची की तरफ से फाइट करने लगती है। और जो कमीना ड्रैगन एम्परर होता है वो ना इसको पकड़ के वहीं पर यूनची के सामने ही मार देता है। जिस वजह से ना जो यूनची होता है उसकी हालत और भी ज़्यादा ख़राब हो जाती है। और फिर जो यूनची होता है उसको ये बात भी पता लग जाती है जो ड्रैगन एम्परर कमीना है उसने ना उसकी जो वाइफ है ना शीन वी उसको ही पकड़ के मार दिया है, जो ना ड्रैगन क्वीन है। और उस टाइम ना जो शीन वी थी वो ना प्रेगनेंट भी थी और वो ना यूनची के बच्चे से प्रेगनेंट थी, क्योंकि जो शीन वी होती है उसका पहला और आखिरी हस्बैंड यूनची ही होता है, ज़ाहिर सी बात है। लेकिन बाकी लोगों को लगता है कि जो शीन वी उसका जो हस्बैंड है वो ना ड्रैगन एम्परर है, मगर ये बात ना सिर्फ बाहर के लोगों को लगती है। अंदर में ना जो यूनची उसको अच्छे से पता है यूनची उसका पहला और आखिरी हस्बैंड है, क्योंकि जो शीन वी है वो ना कभी ड्रैगन एम्परर के साथ शादी ही नहीं करती। ये सब ना ड्रैगन एम्परर की फैलाई हुई बातें होती है। लेकिन जब यूनची को ना ये सारी बातें पता चलती हैं तो जो यूनची होता है वो ना कोई भी रिएक्ट नहीं कर रहा होता और वो ऐसे बैठा होता है जैसे ना वो लाश बन चुका है। जब यूनची की जो टीचर होती है वो ना मरने ही वाली होती है और अपनी आखिरी सांसें ले रही होती है ना, वो ना उससे अपने यूनची के हाथ में ना एक क्रिस्टल पकड़वाती है और यूनची के चेहरे पर हाथ रख के कहती है कहती है कि मैं तुमसे बहुत ही ज़्यादा प्यार करती हूँ और मैं इतना चाहती हूँ कि तुम एक अच्छी लाइफ जियो। ये सुन के जो यूनची का दिल होता है वो और भी ज़्यादा टूट जाता है और फिर जो यूनची होता है वो ना रोने लग जाता है और ज़ोर ज़ोर से। और इस वक्त ना जो यूनची होता है उसकी आंखों से ना आंसू की जगह सीधा खून ही निकल रहा होता है और फिर जो यूनची होता है उस क्रिस्टल को तोड़ देता है पकड़ के। और उस वक्त ना जो यूनची होता है वो ना उस जगह से टेलीपोर्ट होने लग जाता है और फिर यूनची उनकी तरफ देखता है और इस वक्त ना जो यूनची की आंखें होती है वो ना डार्क हो चुकी होती है। और फिर जो यूनची होता है उन सब की तरफ देख के कहता है कहता है तुम लोगों ने जो कुछ करना था कर लिया है, तुमने सब कुछ छीन लिया है। और फिर यूनची कहता है कहता है कि लेकिन तुम्हारे पास ना जाने के लिए बहुत कुछ पड़ा है। और उस वक्त यूनची की आंखें बिल्कुल रेड हो जाती है। और फिर यूनची कहता है कहता है कि मैं तुम्हारे साथ ना ऐसी ऐसी चीज़ें करूंगा कि जो शैतान होगा वो भी देख के कांप जाएगा। तो उस वक्त ना जो यूनची होता है उसकी आंखों में ना हिरोटी गॉड की लाइट चमकती है। अब ये देख के ना यूनची का जो दोस्त होता है वो बहुत ही ज़्यादा डर जाता है और फिर वो फोर से कहता है कहता है कि इसको टेलीपोर्ट ना आए दो, पकड़ो इसको यहीं पे मार दो, अगर एक दफ़ा ये यहाँ से चला गया ना फिर हम में से कोई भी वापस नहीं बचेगा, क्योंकि ये हमसे बहुत ही ज़्यादा घटिया बदला लेगा।
और ये कहकर वो सब लोग ना युनची पे अटैक कर देते हैं, मगर जो युनची होता है वो ना वहाँ से टेलीपोर्ट हो जाता है उसी वक्त। लेकिन मैं आप लोग को एक बात बता दूं, युनची की जो वाइफ व्याकिन्यू होती है वो ना बुरी नहीं होती, वो ये सब कुछ ना युनची की खातिर ही कर रही होती है और उसको पता होता है वो बहुत कुछ ना युनची की खातिर सेक्रीफाइस भी कर रही है, मगर उसको इससे कोई भी फर्क नहीं होता क्योंकि वो युनची से बहुत ही ज़्यादा प्यार करती है। और दोस्तों फिर यहीं फिर जो युनची होता है उसकी ना ईवल और बैडस बनने की जर्नी स्टार्ट होती है। और जो युनची होता है वो ना इस टाइम ना सीधा नॉर्थ रीजन में चला जाता है जो पूरा डेवल्स का इलाका होता है, और वहीं पे जाकर ना जो युनची होता है वो ना अपना एम्पायर खड़ा करने का फैसला कर लेता है। और इस वक्त ना जो युनची होता है उसने फिर एक ही चीज़ सोची होती है कि उसने फिर कल्टीवेशन करना है और इतना पावरफुल होना है कि बहुत। और उस वक्त ना जो युनची होता है वो ना कल्टीवेशन करने पर लग जाता है। युनची ने कभी भी कल्टीवेशन करने के बारे में इतना सोचा ही नहीं था, वो हमेशा ना फिर मजे से ही कल्टीवेशन करता रहता था और वो ना ही कभी इतना पावरफुल होना चाहता था। मगर अब जो युनची उसकी आंखों में ना सिर्फ खून ही होता है, उसको फिर इतना पता होता है उसने ना हर एक बंदे को मारना है जो उसके मकसद के बीच में आ रहा है। युनची पहले कभी बेकसूर लोगों को नहीं मारता था, मगर अब युनची किसी को भी नहीं देख रहा। ऐसा करते करते जो युनची होता है वो ना पूरा का पूरा जो डीमन रिलम होता है उसके ऊपर भी कंट्रोल कर लेता है पकड़ के, और जो डीमन रिलम की जो क्वीन होती है चीवू या उसके साथ भी शादी कर लेता है और उसको और अपना जो एम्पायर होता है उसको आपस में मर्ज कर लेता है और सब का ना अकेला ही डीमन लॉर्ड बन जाता है। और इस टाइम में जो युनची होता है वो ना बहुत ही ज़्यादा तेजी से ग्रो कर रहा होता है, क्योंकि अब जो युनची होता है उसका फिर मकसद होता है वो बिल्कुल क्लियर होता है। और इस टाइम में जो युनची होता है उसने इतना सोच लिया होता है कि वो सबसे ज़्यादा पावरफुल होगा और इन सब ने ना जो उसके साथ किया वो फिर ना दस गुना इनको वापस करेगा। और यकीन मानो दोस्तों जब ये अपना रिवेंज लेते ना आप लोग को स्टोरी पढ़ के रोनते खड़े हो जाएंगे। और ऐसा करते करते ना जो युनची होता है वो ना बहुत ही ज़्यादा बड़ी आर्मी भी इकट्ठा कर लेता है। इसके अलावा जो युनची होता है उसके पास ये पावर भी होती है, वो ना किसी भी जो डेवल है ना उसको ना जो गॉड रिलम है उसमें आराम से भेज सकता है, यानी जो गॉड रिलम के जो लोग हैं उनको नहीं पता चलेगा ये डेवल है। और इसके अलावा जो डेवल्स लोग होते थे ना जब वो गॉड रिलम में जाते तो उनकी जो पावर होती थी वो ना एट्टी परसेंट तक सप्रेस हो जाती थी, लेकिन जो युनची होता है वो ना ये सारा सिस्टम हटा देता है। अब ये नहीं बताया गया कि novel में युनची ऐसा कैसे करता है, बस इतना पता चला कि ये सब कुछ ना क्रिएशन की पावर की हेल्प से वो कर रहा है। और इसके अलावा जो युनची है वो किसी भी इंसान को डेवल में ही बदल सकता था। इस तरफ जो युनची की जो आर्मी होती है वो ना बहुत ही ज़्यादा तेजी से बढ़ी होती है। और जो युनची होता है वो ना फिर अपने अटैक की शुरुआत भी करता है, लेकिन अटैक को शुरू करने से पहले ना वो ना तीन प्लेनेट एक ही साथ उड़ाता है पकड़ के, ताकि जो गॉड रिलम और अपने बीच में ना एक वॉर स्टार्ट कर सके। और जब वॉर स्टार्ट हो जाती है तब वो ना सबसे पहले ना ईस्टर्न रिलम पे अटैक करता है, जहाँ के जो पावरफुल किंग होते हैं चार उनको मारता है पकड़ के। यहाँ तक कि अपनी जो वाइफ होती है वैकिन्यू असल में उसको मारता नहीं है, वो खुद ही सुसाइड कर लेती है युनची के सामने, क्योंकि जो युनची होता है उसके पूरे के पूरे प्लेनेट को उड़ा देता है पकड़ के कि झटके में ही, जैसे कि उसकी वाइफ ने ना युनची के प्लेनेट के साथ किया था। फिर ऐसा करते करते जो युनची होता है वो ना हर जो चार रिलम के जो किंग होते हैं उनको पकड़ के मार देता है। उसके बाद आ जाता है साउथ रीजन का नंबर, और फिर जो युनची होता है उसको ही पकड़ के मार देता है, यहाँ तक कि उसका पूरा का पूरा एम्पायर कब्जे में कर लेता है और उसके इलाके में जितने भी जो प्लैनेट्स आते हैं वो सब युनची के अंडर में आ जाते हैं। और फिर आता है ड्रैगन रिलम का नंबर, और उसको ही पूरे तरीके से डिस्ट्रॉय कर देता है युनची पकड़ के, और उसके अंदर भी जितने भी जो प्लैनेट आते हैं वो सब ना युनची के हो जाते हैं। और जो युनची होता है वो ना पहला और आखिरी बंदा बन जाता है जिसने पूरे के पूरे गॉड रिलम को ना एक ही साथ कब्जे में कर लिया था। यहाँ तक कि जब गॉड रेफ थी ना और जितने भी जो गॉड्स थे और हीरोटिक गॉड भी था, तब भी ऐसा कोई भी नहीं कर पाया था। मगर जो युनची होता है वो पहला और आखिरी बंदा होता है, और ये सब कोई ना जो युनची होता है वो ना तीस साल की उम्र के अंदर कर लेता है।
मगर जो युनची होता है उसने सोचा होता है जैसे उसका जो मिशन है ना वो कंप्लीट हो जाएगा और वो जितने भी जो पावरफुल लोग हैं उन सबको मार देगा और पूरे के पूरे गोल्ड रियम में कंट्रोल ले लेगा। तब वो एंड में जाके ना अपनी पावर से ना अपने आप को ही पूरे तरीके से ख़त्म कर देगा। और ये सबको ना जो युनची होता है वो इसलिए कर रहा होता है क्योंकि जो युनची होता है वो ये समझता है कि वो अपनी बेटी तक की हिफाजत नहीं कर पाया, अपनी कोई भी वाइफ की हिफाजत नहीं कर पाया। अब जो युनची है वो बिल्कुल अकेला रह चुका होता है क्योंकि जो युनची होता है उसका कोई भी जिंदा नहीं होता। मगर ना जो एक एम्परर होता है, जो मैं आप लोगों को नाम बता रहा हूँ, इसका नाम होता है बर्मा एम्परर। असल में ना वो जो चार एम्परर होते हैं ये ना उनमें से एक ही एम्परर होता है और ये भी असल में जो युनची का जो प्लान डिस्ट्रॉय करने में साथ ही होता है। इसकी एक बेटी भी होती है जिसका नाम होता है क्या नहीं हिंगर, और ये शुरुआत में ना युनची की बहुत ही ज़्यादा बड़ी वाली दुश्मन भी होती है। इसने ना युनची को ना बर्मा डेथ विश मार्क भी दिया हुआ है, जिससे ना जो युनची उसको बहुत ही ज़्यादा फिर टॉर्चर किया था। और ये ना गोल्ड रियम की ना तीन सबसे ज़्यादा खूबसूरत लड़कियों में से भी एक होती है। इसने शुरुआत में युनची को वैसे बहुत ही ज़्यादा टॉर्चर किया था, मगर आगे जाके ना ये ना युनची की एक पार्टनर बन जाती है। और हल्का करके इनके बीच में आप लोग को पता ही अब कांड भी हो जाते हैं, क्योंकि जो युनची होता है वो इसको नॉर्मल पार्टनर नहीं बल्कि ड्यूल कल्टीवेशन पार्टनर बना लेता है। इस वक्त ना जो युनची होता है उसको किसी की कोई भी परवाह नहीं होती, युनची को बस यही परवाह होती है वो ना हर किसी को यूज करे और पावरफुल हो जाए। और जो युनची होता है वो ना शुरुआत में इसको भी यूज कर रहा होता है, मगर हल्का करके जो क्या ना इंगर होती है उसको ना युनची से प्यार होने लग जाता है। इसको पता होता है कि जो युनची है वो इसको कभी भी एक्सेप्ट नहीं करेगा, क्योंकि इसने युनची के साथ बहुत कुछ बुरा किया है। और इसी वजह से इसको यह भी बात पता लग जाती है जो युनची उसने फैसला किया कि वो पूरे पूरे गोल्ड रियम को जीतने के बाद अपने आप को मार देगा। और इसी वजह से ना ये ना युनची के साथ ना एक बच्चा पैदा कर लेती है, यानी जानबूझ के प्रेगनेंट हो जाती है। मगर वो जो बच्चा होता है वो ना एक फाइट के अंदर ना मारा जाता है इसका। जब युनची को ये बात पता चलती है तब जो युनची होता है वो दोबारा फिर ना इतना ज्यादा गुस्से में आता है। और जब युनची दोबारा गुस्से में आता है वो ना उस पूरे के पूरा जो इलाका होता है ना वो ना युनची के आगे माफी मांगता है, लेकिन जो युनची होता है वो फिर भी माफ नहीं करता, बल्कि उनकी पूरी की पूरी नस्ल ही मिटा डालता है पकड़ के। और फिर जो युनची होता है वो ना वापस इसके पास आता है और इसको कहता है कहता है कि हम लोग ना एक और ट्राई कर सकते हैं, मैं ना दोबारा फिर तुम्हारे साथ बच्चा पैदा करना चाहूंगा। अब ये सुन के जो क्या ना इंगर होती है उसको पता लग जाता है जो युनची है वो ना चाहे जो मर्जी है, एक कमीना बन गया, एक डेवल बन गया, मगर अब भी ना उसके अंदर थोड़ी बहुत इंसानियत बची हुई है। और फिर दोस्तों यही फिर जो युनची होता है वो ना क्या ना इंगर के साथ मिल के ना पूरी जर्नी कंप्लीट करता है। अब फिर मैं क्या ना इंगर का कोई खास इंपॉर्टेंट रोल नहीं होता, बस इतना होता है ये ना युनची को ना हमेशा फोर्स करती है बुरा बन के रहने में, क्योंकि जो युनची होता है वो इसको इसलिए ही रखता है ताकि युनची कभी भी अपने मकसद से ना हटे और वो कभी भी अच्छा ना बन पाए। वैसे भी गॉड रियम को जीतने के बाद की भी आगे की स्टोरी है, मगर novel अभी आगे तक गया नहीं है, इस वजह से मैं आगे तक ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं कर पाऊंगा, क्योंकि अभी तक ना novel का जो न्यू चैप्टर है वो नहीं आया। और बात लगी आखिरकार कब आएगा, तो दोस्तों मुझे लगता है कि ये ना 2025 को ना फर्स्ट जनवरी को ही आएगा, जब ना इसको जो donghua है उसको सीजन टू आएगा, और इसी वजह से ना हम लोग को थोड़ा और वेट करना होगा। तो दोस्तों अगर आप लोग को ये वीडियो अच्छी लगे तो जल्दी से इसको लाइक कर दो। और हाँ दोस्तों अगर आप लोग ऐसे किसी और की भी स्टोरी जानना चाहते हो तो आप लोग नीचे कमेंट कर सकते हो, मैं अगली वीडियो पे ही बना दूंगा। और दोस्तों अगर आप लोग ना गेट ऑफ द गॉड का जो मांगा है ना इसकी सारी एक्सप्लेनेशन शुरू से सुनना चाहते हैं तो उसको ना मैं अपने थर्ड चैनल पे भी एक्सप्लेन कर रहा हूँ, उसका जो लिंक है ना वो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, तो दोस्तों आप लोग वहाँ पे जाके चेक कर सकते हो। तो दोस्तों मैं मिलता हूँ आप लोगों से बिल्कुल एक और न्यू वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग अपना बहुत ही अच्छे से ख्याल रखना।